हमारे दोस्त कभी न कभी प्रोफेशन से जुड़ी किसी चीज़ पर हमारी राय ज़रूर मांगते हैं। प्रोफेशनली हमारे लिए राय देना स्वाभाविक है। मुश्किल यह है कि मुफ्त में दी गई ये राय कई बार हमारे लिए बोझ बन जाती है। ऐसी स्थिति के कारण हमारे प्रोफेशन और हमारी दोस्ती की भूमिका उलझने लगती है। वास्तविकता यह है कि पैसा हमारे सभी रिश्तों को छूता है। भले ही कहा जाता है कि दोस्ती और पैसे का तालमेल साथ में नहीं बैठता, लेकिन जब तक दोनों की सीमाएं स्पष्ट हैं, दोस्तों के साथ काम करना फायदेमंद हो सकता है। इसके लिए यह सीखना जरूरी है कि उपकार के रूप में कार्य करने और प्रोफेशनल राय के बदले पैसे वसूलने के बीच की सीमा को कैसे पार किया जाए। विशेषज्ञों का कहना है कि इसके लिए दोस्तों के बीच काम के प्रति विचारों का स्वस्थ आदान प्रदान होना चाहिए, नहीं तो किसी तरह की नाराजगी होगी जिससे काम या दोस्ती में कुछ खटास आ जाएगी। किसी दोस्त के साथ पैसे के विषय पर बातचीत करने के लिए बातचीत को रोकना और दोबारा शुरू करना सबसे असरदार तरीकों में से एक है। दोस्तों से काम के बदले कम पैसे लेना काम के प्रति निष्पक्षता के साथ दोस्ती को बेहतर बना सकता है। हालांकि कितनी छूट देनी है ये दोस्ती की निकटता और दोस्त की वित्तीय स्थिति पर निर्भर करता है। इसके अलावा काम से जुड़े किसी भी तरह के टकराव या परेशानी से बचने के लिए कॉन्ट्रैक्ट बनाना जरूरी है। कॉन्ट्रैक्ट केवल काम के प्रति आपकी प्रतिबद्धता को दर्शाता है। दोस्तों के बीच विश्वास और साझा अनुभव काम को और अधिक उपयोगी बना सकते हैं। इससे आपका आत्मविश्वास भी बढ़ता है। इसके अलावा किसी दोस्त की मदद करने से एक अलग किस्म की खुशी और संतोष मिलता है। दोस्तों के साथ काम करना फायदेमंद है, बस प्रोफेशन और दोस्ती के बीच की सीमाओं को स्पष्ट होना जरूरी है।